Hello friends, welcome to exam के दीवाने। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मैथ के कुछ इम्पोर्टेंट Questions जो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि चार की घात छियानवे को पाँच से भाग दिया जाए तो शेषफल होगा। तो इस क्वेश्चन करने के लिए हम आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाले हैं। अगर आप इस क्वेश्चन को विस्तार से करेंगे तो आपको बहुत समय लगेगा। पहले इसको छियानवे बार लिखना पड़ेगा, फिर पाँच से भाग देने पर काफ़ी टाइम लगेगा। तो देखते हैं, अगर यहाँ पे घात सम है और घात सम है तो वहाँ पर इसको छोटा करने के लिए दो या चार इसकी घात रख लेते हैं। या अगर यहाँ पे घात विषम है तो उसको छोटा करने के लिए एक या तीन रख लेते हैं। तो यहाँ पे सम घात है तो यहाँ पे करते हैं चार की घात छियानवे। चार की घात छियानवे है तो इसको करने के लिए चार की घात दो कर देते हैं, क्योंकि घात सम है तो चार की घात दो भाग में पाँच, तो ये हो गया चार चौक सोलह भागे पाँच। तो इसमें पूछा है शेषफल होगा, तो शेषफल पाँच से भाग देते हैं तो पाँच तीन पंद्रह बार, तीन बार पंद्रह पूरा पूरा जाता है, तो शेषफल होगा एक। तो इसका होगा ऑप्शन नंबर डी कि एक आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि सात की घात उन्नीस प्लस टू को छः से भाग दिया जाए तो शेषफल होगा। तो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे घात विषम दी गई है तो इसको करने के लिए हम सात की घात वन कर लेते हैं, क्योंकि मैंने बताया था अगर यहाँ विषम हो तो एक या तीन रख लेते हैं। तो करते हैं सात की घात एक प्लस दो, इसको भाग देते हैं छः से, तो ये हो, ये हो गया सात, यहाँ पे सात एक बार करेंगे तो सात ही आएगा, तो सात और दो नौ भाग में छः, तो ये कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा और इसका शेषफल बचेगा तीन। क्योंकि ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पाँच सौ चौरासी गुणा में एक सौ अट्ठाईस गुणा छः सौ सत्रह गुणा चार सौ तेरह में इकाई का अंक क्या होगा। तो इन Questions को करने के लिए जिसमें इकाई का अंक पूछा गया हो उसको करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। आपको कुछ नहीं करना है, उसके लिए आपको जो लास्ट वाला नंबर है उनकी आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, नहीं गुणा करते हैं। इसी करते हैं चार अट्ठे बत्तीस, इस बत्तीस में से लास्ट का दो लेना है, इस दो की करनी है सेवन में, सात दूनी चौदह, चौदह का चार लेना है, यानी कि हमको जो नंबर आएगा उसका आखिरी अंक लेना है। तो चार का इसमें करते हैं तीन में, चार तीन बारह, और बारह में इकाई का अंक क्या होगा, तो होगा दो, कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, तो इसका उत्तर होगा दो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 122 की घात 173 का इकाई अंक क्या होगा। इन क्वेश्चंस को करने के लिए एक बहुत ही आसान तरीका है। यहाँ पे जो घात दी गई है, अगर ये चार से बड़ी है तो इसमें चार से भाग देते हैं। क्या करते हैं, अगर इसे चार से बड़ी है तो उसमें चार से भाग देते हैं। चार चौक सोलह, कितना बचा एक, कितना हो गया तेरह, चार तीन बारह, बारह, शेषफल कितना बचेगा एक। तो ये हो गया 122 की घात एक। 122 की घात एक है तो इसमें इकाई का अंक पूछा गया है, तो 122 को की घात एक करेंगे तो वो भी 122 ही आएगा। तो इसका इकाई अंक क्या है, तो वो है दो, उनके ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सात की घात इकहत्तर, छः की घात तिरसठ गुणा में तीन की घात पैंसठ के गुणनफल में इकाई का अंक होगा। तो इसको करने के लिए एक नोट बताता हूँ। नोट क्या है, नोट है अगर कहीं पर जीरो, एक, पाँच और छः, अगर कहीं पर ये इकाई का अंक दिया गया है तो उसमें उसका इकाई का अंक यही होगा। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है छः, तो इसकी घात चाहे कितनी भी हो उसका इकाई का अंक हमेशा छः ही आएगा। छः गुणा में तीन की घात पैंसठ। तो मैंने पिछले क्वेश्चन में क्या बताया था, अगर ये घात चार से बड़ी है तो उसको चार से डिवाइड करते हैं। तो चार एकन चार, दो बचा पच्चीस हो गया, तो चार छिंग चौबीस, यानी कि शेषफल बचेगा एक, तीन की घात एक। इसको देखते हैं आगे, इसमें भी चार से डिवाइड करते हैं, चार एकन चार, तीन बचा, चार सत्ते अट्ठाईस, यानी कि सात की पावर तीन आ गया। तो इसको करते हैं, तीन सौ तैंतालीस होगा इसका, और इसका छः, इसका तीन। तो इसमें इकाई का अंक पूछा गया है, तो उसको ज्ञात करने के लिए हमको सिर्फ लास्ट नंबर से काम है। तो छः तीन अठारह, अठारह में क्या बचेगा, लास्ट का अंक आठ, आठ तीन चौबीस, चौबीस का इकाई अंक क्या होगा चार, तो इसका होगा आंसर चार, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है।